बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 123 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 123 है थ्रेड लोकल स्टोरेज। हमने प्रीवियसली थ्रेडिंग डिस्कस किया, हमने देखा है कि थ्रेड जो है वो that is a unit of execution, और मल्टी थ्रेडेड सिस्टम के अंदर एक प्रोग्राम के अंदर ऐसे कई यूनिट्स ऑफ एग्जीक्यूशन हो सकते हैं। एक ही प्रोसीजर की कई थ्रेड्स हो सकती हैं। आपने एक प्रोसीजर बनाया, उसकी आप मल्टीपल थ्रेड्स जो हैं रन कर सकते हैं। जिस तरह हमने एक प्रीवियस एग्जांपल देखी थी, उसके अंदर हमने एक सॉर्ट थ्रेड बनाई थी, तो सॉर्ट थ्रेड की हमने कई सारी कॉपीज़ रन की थी। अब होगा ये कि हर कॉपी को चाहिए होता है कुछ डेटा जो उसके लिए कह लें कि यूनिक हो, कुछ इन्फॉर्मेशन उसने अपने लिए स्टोर करनी है, ऐसी इन्फॉर्मेशन जो वो किसी दूसरी थ्रेड के साथ स्टोर करना करना चाहे। वो एक तरह से कह लें कि उस थ्रेड का स्टेटस है, उस थ्रेड की स्टेट है, उस थ्रेड की इंफॉर्मेशन है। और एक वक्त में एक थ्रेड के अंदर जो इन्फॉर्मेशन है तो दूसरी थ्रेड के अंदर इंफॉर्मेशन डिफरेंट होगी, तीसरी के अंदर डिफरेंट होगी। तो वो ऐसी इंफॉर्मेशन है जो थ्रेड टू थ्रेड वेरी करेगी। अब उस इंफॉर्मेशन को कहाँ पे स्टोर किया जाए? एक जो इस तरह से करने का जो तरीका है, जो बड़ा जिस तरह हमने प्रीवियसली यूज़ भी किया है, जो इसका कह लें कि आसान सा तरीका है, प्रोग्राम एक प्रोग्रामिंग ट्रिक है, वो यही है कि जब आप क्रिएट थ्रेड करें तो क्रिएट थ्रेड या बिगिन थ्रेड करें तो साथ आप एक स्ट्रक्चर पास कर दें, उस स्ट्रक्चर का एक पॉइंटर पास कर दें और उस स्ट्रक्चर के अंदर सारी इन्फॉर्मेशन रखी हो, और जब आपकी थ्रेड है उस स्ट्रक्चर के पॉइंटर की मदद से वहाँ से वो इन्फॉर्मेशन गेट कर लें, और अपनी भी कोई इन्फॉर्मेशन स्टोर करनी है तो उसके अंदर वो इन्फॉर्मेशन स्टोर कर लें। एक तरीका ये है, ये बिल्कुल बेसिक मेथड है। इसका एक और तरीका भी है जो विंडोज़ आपको प्रोवाइड करती है, that is called thread local storage. Windows आपको एक थ्रेड लोकल स्टोरेज प्रोवाइड करती है, आप उस स्टोरेज को यूज़ कर सकते हैं, उसकी मेमोरी जो है उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, डिक्रीज़ कर सकते हैं, जो आपकी रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक आप उस लोकल स्टोरेज का इस्तेमाल कर सकते हैं। जिस मर्ज़ी तरीके से आप चाहें उसको इन एलोकेट करना है, कुछ और डेटा उसके अंदर उसको डी एलोकेट करना है, उसमें से रीड करना है, राइट करना है, जो भी ऑपरेशंस करने हैं आप इस तरह से कर सकते हैं। तो हम इस थ्रेड लोकल स्टोरेज के बारे में देखेंगे कि ये थ्रेड लोकल स्टोरेज को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। थ्रेड लोकल स्टोरेज का कुछ स्ट्रक्चर जो है ये आपको इस डायग्राम के अंदर नज़र आ रहा है।
तो इस डायग्राम के अंदर आप देख सकते हैं कि जो हर जो कॉलम है वो एक थ्रेड को कॉरस्पॉन्ड कर रहा है कि एक ही आपका फंक्शन है, उसकी कई थ्रेड्स चल रही हैं, वन टू थ्री, तो हर थ्रेड के लिए एक कॉलम होगा और फिर उसके अंदर आपको कुछ वेरिएबल्स की ज़रूरत है। ये जो है ये इंडेक्स है, zero one two three one. Thread one के अंदर एक वेरिएबल होगा at index zero, at index one, at index two and three and four and so on. इसी तरह थ्रेड टू के अंदर भी एक वेरिएबल होगा at index zero one two three and so on. Three के अंदर भी at index zero one two three, यानी कि इसका एक फ्लैट स्ट्रक्चर है। ठीक है, तो इस स्ट्रक्चर के मुताबिक ही आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर चाहें तो आप और रोज़ ऐड कर सकते हैं, बीच में से रोज रो, रोज़ जो है उनको डी एलोकेट कर सकते हैं, मज़ीद रोज़ को एलोकेट कर सकते हैं जब आपको ज़रूरत पड़े। लेकिन जब ये करेंगे तो ये तमाम थ्रेड्स के लिए रोज़ एलोकेट और डी एलोकेट होंगी, लेकिन जो स्पेसिफिक थ्रेड होगी वो सिर्फ अपने कॉलम में पड़े हुए ही वेरिएबल्स को यूज़ कर सकेगी, वो दूसरे कॉलम पे पड़े हुए वेरिएबल्स को यूज़ नहीं कर सकती। यानी कि थ्रेड वन जो है वो सिर्फ अपने कॉलम के अंदर जो वैल्यूज़ पड़ी हुई हैं उनको रीड कर सकती है, टू में पड़ी हुई वैल्यूज़ को रीड नहीं कर सकती। लेकिन अगर उसने कुछ एलोकेट करना है तो जब एलोकेट करेगी तो पूरी की पूरी एक रो क्रिएट होगी जिसका इफेक्ट वन टू थ्री सारी थ्रेड्स के ऊपर आएगा। तो जब आप कोई एक थ्रेड क्रिएट करते हैं तो उसका जो टी एल एस है थ्रेड लोकल स्टोरेज, उसके अंदर कोई भी रो नहीं होती, वो बिल्कुल एम्प्टी होती है। और अगर आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप रोज़ को एलोकेट कर सकते हैं और जो जो आगे चलते जाएं आप उन रोज़ को डी एलोकेट भी कर सकते हैं। और जो कॉलम्स हैं वो कैसे इंक्रीज़ होते हैं? कॉलम्स तब इंक्रीज़ होते हैं जब आप कभी एक नई थ्रेड क्रिएट करते हैं। जो जो आप नई थ्रेड्स क्रिएट करते जा रहे हैं, हर थ्रेड के लिए एक कॉलम ऐड हो रहा है। एक फंक्शन की आपने एक थ्रेड बनाई, एक कॉलम बनेगा, उसी की एक और थ्रेड बना ली, एक और कॉलम बन जाएगा, एक और थ्रेड बना ली, एक और कॉलम बन जाएगा, एंड सो ऑन। उसके जितने भी आपने थ्रेड्स बनाई, हर थ्रेड के लिए एक कॉलम बनता चला जाएगा। आमतौर पे अगर टी एल एस को आपने कंट्रोल करना है, उसकी स्पेस को आपने मैनेज करना है, तो ये समझा जाएगा कि जी ये मैनेज जो है, जो प्राइमरी थ्रेड है वही करे, लेकिन ज़रूरी नहीं है, कोई सी भी थ्रेड उसको मैनेज कर सकती है, कोई भी सी भी थ्रेड एलोकेट कर सकती है और डी एलोकेट कर सकती है। लेकिन हर थ्रेड जो आ, सिर्फ उसी टी एल एस के पोर्शन को एक्सेस कर सकती है जिसका कि उसको प्रिविलेज हासिल हो।
ये कुछ ए पी आईज़ हैं जिनको हम देखते हैं, जिनकी मदद से हम थ्रेड्स जो हैं उनकी लोकल स्टोरेज के लिए स्पेस एलोकेट भी कर सकते हैं और डी एलोकेट भी कर सकते हैं। ये सबसे पहली बड़ी सिंपल सी ए पी आई है T L S allocate. T L S allocate. तो जब टी एल एस एलोकेट करेंगे तो क्या होगा कि ये आपको एक डबल वर्ड रिटर्न करेगी। वो डबल वर्ड जो होगी इंडेक्स होगी, जो इंडेक्स एलोकेट हुई है। और टी एल एस फ्री, जिस इंडेक्स को आप फ्री करना चाहते हैं वो इंडेक्स आप उसको पास करेंगे, वो पूरी की पूरी रो जो है फ्री हो जाएगी। सिमिलरली अगर आपने टी एल एस के अंदर कोई पड़ी हुई वैल्यू गेट करनी है या सेट करनी है, उसके लिए दो मज़ीद ए पी आईज़ हैं, एक T L S get value और एक T L S set value. Get value क्या करेगा, आप उसको इंडेक्स स्पेसिफाई करेंगे और वो आपको उसकी जो भी वैल्यू पड़ी होगी वो एल पी वॉइड की फॉर्म के अंदर रिटर्न कर देगा। सेट वैल्यू क्या करेगा, सेट वैल्यू वैल्यू चेंज करेगा, आप उसको इंडेक्स स्पेसिफाई करेंगे और ये जो भी आपने वैल्यू स्पेसिफाई की हुई है वो इंडेक्स पे जाके स्टोर हो जाएगी एल पी वॉइड की फॉर्म में। तो यहाँ से क्या साबित होता है कि टी एल एस हमारे पास बड़ा एक कन्वीनियंट सिस्टम है। जब आपकी थ्रेड्स हैं, उन्होंने जब मेमोरी यूज़ करनी है, उन्हें मज़ीद कोई मेमोरी वेरिएबल जिनकी ज़रूरत है, हर थ्रेड को अगर इंडिपेंडेंटली कुछ वेरिएबल की ज़रूरत है तो वो अपने लिए मज़ीद रोज़ जो हैं एलोकेट कर सकती है और उन रोज़ में पड़ी हुई वैल्यूज़ को रीड भी कर सकती है। लेकिन अगर ये किस तरह से एडवांटेजियस है कि अगर थ्रेड अगर कोई थ्रेड्स जो हैं वो किसी ग्लोबल मेमोरी एरिया को यूज़ कर रही हैं, और अगर ग्लोबल मेमोरी एरिया तो फिर सारी थ्रेड्स जो हैं उस ग्लोबल मेमोरी एरिया को एक्सेस कर सकेंगी। लेकिन हम चाहते हैं कि हर थ्रेड की अपनी इंडिपेंडेंट मेमोरी स्पेस हो। अगर एक थ्रेड उस एरिया को एक्सेस करती है, कोई दूसरी थ्रेड जो है वो उस एरिया को एक्सेस ना कर सके, तो उस केस में टी एल एस जो है वो मोस्ट आइडियल सिचुएशन है। लेकिन यहाँ पे कुछ एक दो क्वेश्चंस देखने की ज़रूरत है। एक क्वेश्चन ये समझने की ज़रूरत है कि जो जब आप मेमोरी को फ्री कर रहे हैं तो फ्री जब करेंगे तो पूरी की पूरी रो फ्री हो जाएगी। फ्री कोई भी कर सकता है, एलोकेट कोई भी कर सकता है, रीड राइट सिर्फ स्पेसिफिक कॉलम ही होता है, लेकिन रो जो है पूरी की पूरी वो कोई भी फ्री कर सकता है। फ्री करते वक्त आपको ये पता होना चाहिए कि जिस चीज़ को आप फ्री कर रहे हैं वो सिर्फ आप ही की थ्रेड नहीं बल्कि बाकी सारी थ्रेड्स को उस चीज़ की अब ज़रूरत नहीं है। अगर आप अब सिर्फ अपनी थ्रेड के लिए फ्री कर रहे हैं और बाकी थ्रेड हो सकता है उनको ज़रूरत हो, तो वहाँ पे प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकते हैं। तो ये कॉशन की ज़रूरत है।
और अगर आप किसी ग्लोबल मेमोरी एरिया को यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि उसको फिर सारी थ्रेड्स एक्सेस कर सकती हैं, वहाँ पे आप अपनी इंफॉर्मेशन को हाइड नहीं कर सकते। तो इस तरह से टीएलएस जो है वो बड़ा एक कन्वीनियंट किस्म का मैकेनिज़्म है। उसके अंदर थ्रेड की जो इन्फॉर्मेशन है वो हाइड भी हो जाती है और थ्रेड अपने लिए मेमोरी एलोकेट भी कर सकता है। बस ये आपको ख्याल रखना पड़ता है कि डी एलोकेट करते वक्त आप ऐसी चीज़ ना डिलीट कर दें जिसको कि बाकी थ्रेड्स को की ज़रूरत को ज़रूरत है। टीएलएस मोस्ट कन्वीनियंट है जब आप डीएलएल्स के साथ काम कर रहे हैं, जब आपकी थ्रेड्स जो हैं वो डीएलएल्स के साथ इंटरेक्ट कर रही हैं, तो हर थ्रेड की जो डीएलएल के साथ इंटरेक्शन है उसका जो स्टेटस है वो टीएलएस के अंदर जो है आप कन्वीनियंटली जो है वो उसको स्टोर कर सकते हैं। तो ये एक और बड़ा एक एडेड एडवांटेज है कि टीएलएस बड़ा एक जेनेरिक मेथड है जिससे कि हर थ्रेड अपने तरीके से डीएलएल्स के साथ जिस मर्जी डीएलएल के साथ इंटरेक्ट कर सकती है।